साई की बात। बच्चे, तेरे बुरे समय का ना अंत होने जा रहा है मेरे बच्चे, अंत होने जा रहा है। बस तुम सबूरी रखो मेरे बच्चे। जब मैं हूँ तेरे साथ तो बस साथ हूँ, विश्वास कर मेरे बच्चे, सबूरी रखो। और ये रोना है ना, ये तो बिल्कुल बंद कर दो मेरे बच्चे। मैंने अभी तक संभाला है ना तो आगे भी संभालूँगा मेरे बच्चे। मैं तेरा पिता हूँ, मैं तेरे घर का मुखिया हूँ मेरे बच्चे, मैं सब संभालूँगा। और सुन, तुम तो बस अपना घर संसार संभालो, देखो उसे, और मैं सब कुछ ठीक कर दूँगा। जो भी तुम्हारे घर में दुख दर्द है ना, मैं सब ठीक कर दूँगा मेरे बच्चे, सब रास्ते पे ले आऊँगा, सब कुछ ठीक कर दूँगा। और सुनो मेरे बच्चे, अगर कोई तुम्हें मेरा बच्चा मिलता है ना, जो दुख में है, दर्द में है, तो मेरे बच्चे उसे भी मेरे चरणों में लगाओ, उसे मेरे चरणों में लगाओ मेरे बच्चे, चरनी लगाओ, उसे तुम्हें भी बहुत लाभ मिलेगा मेरे बच्चे, तुम्हें भी बहुत सारा आशीर्वाद देगा तुम्हारा साईं, तुम्हें भी बहुत सारा आशीर्वाद मिलेगा मेरा। और सुनो, तुम जब विनती करते हो ना, प्रार्थना करते हो मेरे बच्चे किसी के लिए भी, तो मैं स्वीकार करता हूँ मेरे बच्चे। जानते हो क्यों? क्योंकि तुम मेरे बहुत करीब हो, बहुत करीब। और जब भी विनती किया करो ना, किसी के लिए प्रार्थना किया करो, तो सोच समझ कर किया करो, क्योंकि तुम मेरे इतने करीब बच्चे हो ना, क्योंकि तुम्हारी प्रार्थना को मैं कभी ठुकराता नहीं हूँ। तुम्हारी प्रार्थना कबूल होती ही होती है मेरे दरबार में, क्योंकि तुम मेरे इतने खास बच्चे हो ना, तुम इतनी श्रद्धा से, भाव से प्रार्थना करते हो ना, चाहे किसी के लिए भी करते हो, चाहे खुद के लिए करते हो या किसी और के लिए करते हो, मैं उसे जरूर कबूल करता हूँ, जरूर मेरे बच्चे। चाहे देर सवेर हो सकती है, लेकिन तुम्हारी प्रार्थना कभी खाली नहीं जाती, क्योंकि तुम मेरे बहुत प्यारे और बहुत खास बच्चे हो। इसलिए जब भी प्रार्थना करो ना, तो सोच समझ कर करना मेरे बच्चे। और सुनो, अगर तुम मुझे कुछ उपहार देना चाहते हो ना, तो मुझे वस्त्र मत दो और मेरे मंदिर आओ। अगर मुझे कुछ देना ही चाहते हो तो अपने भाव दो मेरे बच्चे, अपना प्यार दो, मुझे बस वही चाहिए। अगर हो सके तो एक धूपबत्ती ही ले आया करो मेरे लिए, बस मुझे उसकी सुगंधी ना बहुत पसंद है। और सुनो, कितना भी मेरे बच्चे थक जाओ अपनी जिंदगी में, लेकिन मेरे बच्चे साईं सा चरित्र पढ़ना मत छोड़ना मेरे बच्चे, कभी मत छोड़ना, चाहे उसका एक वाक्य ही क्यों ना पढ़ना मेरे बच्चे। और सुनो मेरे बच्चे, चाहे जिंदगी में कितना भी थक जाओ, कितना भी व्यस्त क्यों ना हो जाओ, लेकिन मेरी साईं सा चरित्र पढ़ना कभी मत छोड़ना मेरे बच्चे। चाहे एक वाक्य ही क्यों ना पढ़ना, लेकिन पढ़ना जरूर मेरे बच्चे, क्योंकि मैं तुमसे करवाता हूँ, इसके पीछे कुछ कारण है, इसका कुछ मतलब है। इसलिए ना मेरे बच्चे, मैं सबको नहीं बोलता मेरे बच्चे, क्योंकि तुम्हारे प्रश्नों के बहुत सारे उत्तर, बहुत सारी समस्याओं का हल उसके अंदर है मेरे बच्चे, उसके अंदर है, जो तुम्हें समय समय पर मैं देता हूँ मेरे बच्चे। इसलिए तुम्हें समझा रहा हूँ मेरे बच्चे, समझा रहा हूँ कि साईं सा चरित्र पढ़ना मत छोड़ा करो। और सुनो, जैसे जैसे तुम साइंस और चरित्र पढ़ोगे ना, तुम्हारे परिवार में मधुरता आएगी, एकता आएगी मेरे बच्चे, देखना। और तुम्हारे परिवार में सुख, शांति, समृद्धि और जो तुम्हारे घर की आर्थिक स्थिति है ना, उसमें भी बहुत सारे बदलाव आएँगे, देखना मेरे बच्चे। और सुनो, जो लोग मेरे बच्चे गलत है ना, और जिन लोगों ने जिन लोगों को गलत बनाया है मेरे बच्चे, वो सब कुछ अब सामने आएगा, सारी सच्चाई सामने आएगी, देखना मेरे बच्चे। और सब कुछ दूध का दूध और पानी का पानी होगा। हाँ, एक हाथ ऐसा बच्चा होगा मेरा जो सब कुछ जानकर भी ना घमंड में चूर है, सब कुछ जानकर भी ना वो तुमसे माफ़ी नहीं मांगेगा। लेकिन हाँ, कुछ ऐसे लोग हैं जो तुमसे सच में बहुत प्यार करते हैं, वो मैं तुम्हें ज़रूर लौटाऊँगा, ज़रूर वो तुम्हारे पास वापस आएँगे। मैं तुम्हें दर्द में नहीं देख सकता मेरे बच्चे, और इसलिए तुम्हारे साईं ने ये फैसला लिया है मेरे बच्चे कि तुम्हारे ज़िंदगी में ना अलग अलग रूपों में बहुत सारा प्यार भेजूँगा, बहुत सारा अलग अलग लोगों के साथ देखना, बहुत सारा प्यार तुम्हें मिलेगा, अलग अलग रूपों में मिलेगा मेरे बच्चे। और जब तुम्हें उन लोगों से प्यार मिलेगा ना अलग अलग रूपों में, तो समझ जाना ये तुम्हारे साईं का प्यार है जो तुम पर नछावर कर रहा हूँ। समझ जाना कि तुम्हारे साईं का प्यार है। खुश रहो मेरे बच्चे, हमेशा खुश रहो। आज का रात्रि साई संदेश समाप्त हुआ।